चलिए बच्चों, अब मैं आपको बताती हूँ कि गद्यांश को किस तरह से पढ़ा जाता है और उसके उत्तर किस तरह से दिए जाते हैं। अपठित गद्यांश को पढ़कर दिए गए प्रश्नों के सही उत्तर पर सही का निशान लगाइए। बच्चों, ये सही का निशान है। इसे बच्चों, इस निशान को बच्चों हमें प्रश्नों के सही उत्तर पर लगाना है। चलिए बच्चों, सबसे पहले हम गद्यांश को पढ़ते हैं। हाथी सबसे भारी भरकम पशु है। जंगली हाथी जहाँ भी जाते हैं, सारा परिवार झुंड के रूप में जाता है। असम के हाथियों का यह झुंड एक नए जंगल की ओर चला। उन्हें एक बड़ा सा तालाब दिखाई दिया। नहाने धोने, कीचड़ लपेटने और सूंड से फुहारा छोड़ने के लिए इस तालाब में बहुत पानी था। बच्चों, जब भी हम अपठित गद्यांश को हल करेंगे तो सबसे पहले दिए हुए गद्यांश को अच्छी तरीके से पढ़ेंगे, तभी बच्चों हम दिए हुए प्रश्न को हल कर पाएंगे। चलिए बच्चों, देखते हैं प्रश्न पहला। सबसे भारी भरकम पशु कौन सा है? अ हाथी, ब शेर, स घोड़ा। बच्चों, हमने गद्यांश में पढ़ा है हाथी सबसे भारी भरकम पशु है, तो इसका उत्तर होगा बच्चों अ हाथी। तो हम हाथी पर सही का चिन्ह लगाएंगे। अब देखते हैं बच्चों अगले प्रश्न को। हाथियों का झुंड किस राज्य में था? अ असम, ब पंजाब, स बिहार। बच्चों, गद्यांश में भी इसका उत्तर दिया हुआ है। असम के हाथियों का यह झुंड एक नए जंगल की ओर चला। तो हाथियों का झुंड किस राज्य में था बच्चों? असम में था। तो इसका उत्तर होगा अ असम। तो हम असम पर सही का चिन्ह लगाएंगे। अब देखते हैं बच्चों अगले प्रश्नों को। हाथी झुंड में चलते हैं या अकेले? अ झुंड में, ब अकेले, स कोई भी नहीं। इसका उत्तर भी बच्चों हमें गद्यांश में ही मिलेगा। देखिए बच्चों, यहाँ पर लिखा है सारा परिवार झुंड के रूप में जाता है, तो इसका उत्तर होगा बच्चों आ झुंड में। हम झुंड में सही का चिन्ह लगाएंगे। अब देखते बच्चों अगले प्रश्न को। उन्हें जंगल में क्या दिखाई दिया? अ तालाब, ब कुआं, स जंगल। बच्चों, इस प्रश्न का उत्तर भी हमें गद्यांश में ही मिलेगा। देखिए बच्चों, यहाँ पर लिखा है उन्हें एक बड़ा सा तालाब दिखाई दिया।
तो इसका उत्तर होगा बच्चों अ, तालाब। तो हम तालाब पर सही का चिन्ह लगाएँगे। अब देखते हैं बच्चों अगले प्रश्न को। हाथियों के नहाने धोने, कीचड़ लपेटने के लिए के लिए तालाब में क्या था? आ जंगल, ब पानी, स फुहारा। बच्चों यहाँ पर देखिए उत्तर दिया है गद्यांश में, नहाने धोने, कीचड़ लपेटने और सुंड से फुहारा छोड़ने के लिए इस तालाब में बहुत पानी था। क्या था बच्चों? तालाब में पानी था। तो इसका उत्तर होगा ब पानी। हम पानी पर सही का चिन्ह लगाएँगे। बच्चों ये था आप लोगों का अपठित गद्यांश। बच्चों इसी तरह एक गद्यांश मैं आप लोगों को दूँगी जो आप लोगों का होमवर्क होगा। आप लोग गद्यांश को दो से तीन बार अच्छी तरीके से पढ़ेंगे और प्रश्नों को हल करने का प्रयास करेंगे।